हेलो, नमस्ते सभी को। आज हम इस सबसे ये कढ़ाई का जो डब्बा है, इससे कुछ बनाने वाले हैं। जैसे कुकर के डब्बे से बनाया है, ऐसे ही हम कढ़ाई के डब्बे से भी बनाएँगे। तो मैं ऐसे ही इसे बंद कर लेती हूँ, इस पर लगा लूँगी टेप। मैं इसे बंद इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मैं इसको डिवाइड करूँगी दो भाग में, बीच में से कट करूँगी, दो पीस बनेंगे इससे, तो इसलिए इसको मैं टेप लगा रही हूँ ताकि ये खुले ना। और बताइए आप सब कैसे हैं, क्या कर रहे हैं? मैं ऐसा कर, देखो हम इसको ऐसे बीच में से काट लेंगे। ये मैं थोड़ा निशान लगा रही हूँ इसे चाकू से ही, हल्का हल्का लाइनिंग हो जाएगी इस पर, तो काटने में आसानी, क्योंकि ये कैंची से तो कटेगा नहीं इस तरह, क्योंकि बंद है, चकोर है, तो इसलिए हमें इसे चाकू से ही काटना पड़ेगा। तो ऐसे आप लाइनिंग जहाँ बनाई है उसे ऐसे सीधा चाकू करके ऐसे काट ले, और सेफ्टी के साथ काटे, अपना हाथ मत कटवा लेना। कभी बोलो कि Radha ने बोला है हमारा तो हाथ ही कट गया। देखो ये दो पीस हो गए हैं इसके। इसके अंदर जो नीचे बेस में लगाने के लिए, ताकि इसका बेस थोड़ा मजबूत हो जाए, तो मैं ये एक एक्स्ट्रा गत्ता है जो इसी में से निकला है अंदर से, इसे मैं इस पे लगा लूँगी। ये ऐसे छोटा है, ऐसे मैं इसको डिवाइड कर दूँगी दो भागों में, तो दोनों में ये लग जाएगा। इसे बीच में से काट लेंगे। मैं इसे पेपर को कट कर लूँगी इसके लेंथ के अकॉर्डिंग, तो उन बीच में से रख के मैं इसे फेविकोल की मदद से इसे लगाते हुए इसे ऐसे ही चिपका लूँगी। इसके किनारे पे भी मैं फेविकोल लगा लूँगी यहाँ पे। और इस चार्ट पेपर पे थोड़ा ना मतलब तस्वीरें जो बनी हुई हैं वो मतलब मेल्स फीमेल्स चिल्ड्रंस इस तरह की हैं, तो इसको मैं चारों तरफ एक साथ नहीं लगा सकती, इसलिए मुझे उधर इधर एक बार इधर से लगाना पड़ेगा, एक बार उधर से, ऐसे लगाना पड़ेगा ताकि ये सीधे दिखें। और यहीं मैंने इसको कट कर दिया है। ऐसे ही मैं इसे दूसरी साइड से लगाऊंगी। अगर मैं उसे घुमा देती तो ये उल्टे हो जाते। अब इसे इधर से लगाऊंगी ताकि ये इनका पोस्चर ठीक रहे। ठीक है, अब मैं ऐसे ही इसे लगा लूँगी। अब ये जो दो पीस काटे थे मैंने वो उन पे मैं लगा रही हूँ, हमसे इन्हें मैं कवर कर लूँगी ऐसे।
ये मैंने इसे ऐसे करके इस पर चिपका दिया। ये ग्लू से चिपका रही हूँ मैं, क्योंकि फेविकोल से इतनी जल्दी चिपकता नहीं है। तो देखो ये कवर हो गया है पूरा, ये हिस्सा नीचे की तरफ रहेगा, ये ऊपर की तरफ, ये इसके अंदर रखना है हमें ऐसे, ठीक है। तो मैंने इसके चारों तरफ ये पेपर चिपका दिया है, अंदर भी पूरा कवर हो गया है। ये अंदर हम दूसरे वाले में रखेंगे। मैंने एक एक्स्ट्रा बना लिया था, ये ऐसा ही पेपर बचा हुआ था उसका, इसके इसे मैं बनाऊंगी अभी, ठीक है। अब इसके किनारों पर हम जो हमारे पास सुतली है उससे थोड़ा सा डिज़ाइन बना देंगे, नहीं तो आपके पास अगर कुछ और चीज़ है जैसे साटन वाला रिबन आता है उससे भी आप बना सकते हैं। मेरे पास ये सुतली ही रखी है तो मैं इससे ही इसके किनारे जो ये दिखाई दे रहे हैं इन्हें कवर कर दूँगी। और ये काम आप ग्लू से ही करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि फेविकोल से इतनी जल्दी चिपकता नहीं है। देखो ये मैंने पूरा कवर कर दिया, ऐसे ही मैं इसके चारों किनारे कवर कर दूँगी, ठीक है। ये इसके चार, देखो चारों किनारे कवर हो गए हैं। मैंने इसमें हैंडल भी लगा दिए हैं। ये जो अभी मैंने वो कुकर के डब्बे से जो टोकरी बनाई थी उसके लिए जो चोटी बनाई थी ये उसी से बचा हुआ था ये, उसके मैंने इसमें हैंडल लगा दिए हैं। तो आप इसे बनाएं और इसमें कुछ भी आप अपनी किचन में रख सकते हैं। और ये एक बचा हुआ भी मैं इसको भी बनाऊंगी। मैं दिखाती हूँ आपको कि इसमें आप क्या-क्या रख सकते हैं। मैंने इसे यहाँ प्लेस कर दिया है। ये बोतल ना ऐसे ही गिरती फिरती रहती हैं, यहाँ रखी वहाँ रखी, हाथ लग गया फिर गिर गई, तो इसलिए मैंने ये इन्हें तीनों बोतल्स इसमें रख दिए हैं। ज़रूरी नहीं है आप इसमें बोतल्स ही रखें, इसमें आप कुछ भी रख सकते हैं। अभी देखो मैंने इसमें किचन टावल रख दिए हैं अपने, तो आप किचन टावल रख दीजिए, तो एक जगह आपको मिल जाएंगे सा, ये सारी चीज़ें। आप कुछ भी रख सकते हैं, आपकी इच्छा है वो तो, कि आप इसमें क्या रखना चाहते हैं। अभी देखो ये मैंने इस पे पेपर ही चिपकाना था तो वो मैंने आपको नहीं दिखाया। ये मैंने इस पर अब मैं इसके ऊपर किनारी पे ये मेरे पास साटन का रिबन रखा था, अंदर ये मैंने वही वाला लगा दिया इसमें जो मैंने पहले बना रखा था, ब्लैक वाला। ये पेपर मेरे पास एक एक्स्ट्रा था तो ये वाला मैंने इस पेपर से बनाया है, चार्ट पेपर से। अब ये रिबन में यहाँ पे इसके जोड़ दिखाई दे रहे हैं थोड़े, तो इन जहाँ जहाँ इसके जोड़ हैं वहाँ वहाँ इस पर मैं रिबन पेस्ट कर रही हूँ। ये ग्लू की मदद से ही इससे जल्दी चिपक जाता है थोड़ा। आप इसे ऐसे रिबन पेस्ट हो गया है तो कट के दूसरी साइड भी हम इसको पेस्ट कर देंगे। देखो जोड़ दिखाई दे रहा है ना आपको, तो रिबन के नीचे ये जोड़ छिप जाएगा और जोड़ दिखाई नहीं देगा। और आपको मेरी वीडियो में बहुत आवाज़ आ रही होगी टुक टुक की, मेरे नेबर्स के यहाँ काम चल रहा है और बहुत ज़्यादा आवाज़ आती रहती है हमेशा।
तो ये अभी आप देखो मेरा कंप्लीट हो गया है। ये ऊपर मैं इस पर फ्लावर लगा दूँगी। ये वही वाले फ्लावर हैं जो मेरे पास रखे हैं, दो दो फ्लावर, एक इधर और एक इधर। अभी ये टोटल इस पर चार फ्लावर लगे हैं। और ये जो हैंडल लगे हैं इसमें, ये भी वही सी, वो जो मैंने रस्सी से चोटी बनाई थी उसी से मैंने इसमें हैंडल लगाए हैं। ठीक है, ये बन के एक सुंदर basket बन के तैयार है। आप भी ऐसी बेकार की चीज़ों से अच्छे अच्छे सामान बनाएं और मेरी वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और सभी से कहें मेरे चैनल को देखें, सब्सक्राइब करें प्लीज़। देखो ये मैंने यहाँ बेड साइड में प्लेस कर दिया है और इसमें मैं ये डियो और वैसलीन और ये है टेलकम पाउडर, इसी में स्पेस है, मैं रख देती हूँ ऑल आउट। और यहीं पे मैंने रख दी है अपनी क्रीम। ठीक है, देखो ये एक बन के तैयार है मेरी दो टोकरी जिसमें मैं अपना सामान ऑर्गेनाइज करूँगी। आप भी बनाएं और इन्जॉय करें वीडियो को। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और देखो घर कितना अस्त व्यस्त हो जाता है, थोड़ा सा काम करते हैं तो ऐसा बहुत मेहनत लगती है। चलो जी, नमस्ते, बाय बाय, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.